हेलो गाइज, आज के इस वीडियो में हम लोग GSVM मेडिकल कॉलेज कानपुर जो Bsc nursing entrance exam 2020 batch के लिए हुआ था तो उसका पेपर रिव्यू कर लेंगे। एक बार ये पेपर देख के हम लोग जाएंगे entrance एग्जाम देने cpnet का, जो अभी कल है। तो ये कल 7 जनवरी का आप लोग का एग्ज़ाम है, तो आप लोग प्लीज़ एक बार ये पेपर ज़रूर GSVM मेडिकल कॉलेज कानपुर का इसी वर्ष का पेपर है, तो आप लोग अगर देख के जाते हैं पेपर, मान लीजिए अगर आपको दो क्वेश्चन इसमें से मिल जाते हैं तो फिर वेरी गुड, और वही दो क्वेश्चन अगर गलत आप कर जाएंगे, मान लीजिए नहीं देख के गए तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए आप प्लीज़ इस वीडियो को पूरा लास्ट देखिए, एक्सप्लेन नहीं किया जाएगा, ओनली आंसर और क्वेश्चन पढ़ा जाएगा और आंसर अगर लगेगा कि हाँ ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आ सकते हैं तो उसको देख लेंगे, एक्सप्लेन भी कर देंगे, बट इस वीडियो को आप लोग को ज़रूर देख के जाना है। और स्टूडेंट आप लोग को ये एक अभी पिछली इसके पहले ही वीडियो एक पड़ी है biology की, जिसमें एक क्वेश्चन मिस्टेक हो गया था, तो आप लोग प्लीज़ देख लीजिए, वो दिखा भी दे रहे हैं, जिसमें पास्चर सही होना चाहिए था, जेनर नहीं चाहिए, जेनर्स हम बोल दिए थे ऑप्शन में, ये देख लीजिए। स्टूडेंट ये वाली वीडियो थी जिसमें अभी इसके पहले एक वीडियो पड़ी थी, तो उसमें उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने ये लिख दिया है, तो आप लोग ये देख लीजिएगा, और ये भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिए हैं, तो आप लोग प्लीज़ देख लीजिए। और ये बता भी दे रहा हूँ कि उस क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 है, उसमें क्या लिखा गया था, उसमें vaccine of rabies was discovered by, किसने डिस्कवर्ड किया था, हमने बोल दिया था रैबीज, जो कि बहुत ब्लेंडर मिस्टेक हो गई थी हमसे, वो फ्लो फ्लो में निकल गया था, क्योंकि यहाँ क्वेश्चन थोड़ा तेज़ी से कराए जाते हैं, तो मैंने मुझे उतना कन्फ्यूजन था। तो चलिए मैं यहाँ पे सॉरी बोलता हूँ और ये सही कर देता हूँ, क्योंकि क्वेश्चन मतलब सिंपल क्वेश्चन है, पूछ भी लिए जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। तो ये देख लीजिए वैक्सीन ऑफ रैबीज, रैबीज की जो वैक्सीन होती है उसको डिस्कवर्ड किसने किया था, एक साइंटिस्ट थे लुइस पाश्चर ने, तो लुइस पाश्चर ने डिस्कवर किया था, और उसका राइट ऑप्शन 26 नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन नंबर बी है। और ये देख लीजिए the small pox, small pox vaccine जो होती है इंट्रोड्यूस बाय एडवर्ड जेनर, तो एडवर्ड जेनर ने जो किया था स्मॉल पॉक्स वैक्सीन के लिए था। तो अब आप लोग एकदम ये क्लियर हो गया होगा। अब ये क्वेश्चन उसमें कमेंट में आने लगा था, तो हम जब कमेंट देखे तो मुझे हाँ, फिर उसके बाद हम भी देखे, फिर हाँ ये लगा कि नहीं ये गलत हो गया क्वेश्चन, तो आप लोग प्लीज़ इसको करेक्ट कर लीजिएगा। चलिए हम लोग GSVM का पूरा रिव्यू करते हैं पेपर का जो 2020 में हुआ था। तो चलिए हम लोग पहले physics का क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं और इसको जल्दी से देखते हैं कितने दे कितना समय इसमें लगता है सॉल्व करने में। तो पहले इंग्लिश है, इंग्लिश मुझे इंग्लिश हम लोग को इसमें पूछा नहीं जाएगा, तो इंग्लिश हम लोग के देखेंगे नहीं, हम लोग शुरू करेंगे physics से। निम्नलिखित में कौन सी एक सदिश राशि है, ये पूछ रहा है कौन सी सदिश राशि है, तो ये देख लीजिए वेक्टर क्वांटिटी पूछ रहा है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन मोमेंटम जो होता है वेक्टर क्वांटिटी होती है। इसकी वीडियो तो जो भी स्टूडेंट देखे होंगे, मैं काफ़ी बार इसका पूरा एकदम कराया भी हूँ। Which among the following is a not example of insulator, इसमें कौन कह रहा है कि इंसुलेटर का क्या नहीं है, कुचालक उदाहरण नहीं है। निम्नलिखित में कौन सा कुचालक का उदाहरण नहीं है? तो ये कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही? इसमें कहाँ option number copper, plastic, rubber और एक ग्लास दिया है, जो कि ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें देखते हैं। Next question, among the given colour which है the longest wavelength when white light passes through. ये कह रहा है कि हम लोग को वेवलेंथ बताना है किसकी सबसे अधिक होगी। तो ये देख लीजिए इसमें वेवलेंथ सबसे अधिक किसकी होगी, तो आप लोग ये लिख सकते हैं B B B I B नहीं वी आई बी होता है। विबग्योर में कैसे लिखते हैं? विबग्योर में हम लोग इसकी स्पेलिंग बी आई लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं B I B G Y O R लिखते हैं। ये होता है वायलेट हो जाता है, इंडिगो होती है, ये ब्लू होती है, ग्रीन, ये येलो, ये ऑरेंज, ये रेड। तो कह रहा है वेवलेंथ सबसे अधिक किसकी होती है, तो आप इधर से जब जाएंगे इधर की तरफ तो वेवलेंथ बढ़ती जाएगी, और अगर इधर से आप जाएंगे तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती जाएगी। तो फ्रीक्वेंसी अगर पूछता तो इसका वायलेट का हो जाता, बट यहाँ पे वेवलेंथ पूछ रहा है तो रेड की हो जाएगी। तो रेड तो ऑप्शन में दिया नहीं गया है, ना ही ना ही ऑरेंज दिया दिया गया है, तो येलो दिया गया है, तो येलो का अधिक हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which among the following is super conductor कौन होता है? तो super conductor mercury, option number fourth correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, व्हिच अमंग द फॉलोइंग कह रहा है कि is the sum of the potential and kinetic energy in system. निम्नलिखित में से कौन सा किसी पद्धति में स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा का योग क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर मैकेनिकल एनर्जी होती है, जिसमें ये potential kinetic energy, potential and kinetic energy system में सेम होती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकेंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question number, the resistance of a conductor is inversely proportional to. तो कह रहा है कि किसी चालक का प्रतिरोध जो होता है किसके इन्वर्सली होता है, तो क्रॉस सेक्शन एरिया के। क्रॉस सेक्शन एरिया जैसे मान लीजिए कोई चीज़ ऐसे आप बना दिए, ये ये इसका क्रॉस सेक्शन एरिया होता है, तो उसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फोर्थ ऑप्शन आप लोग करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लीजिए, कह रहा है कि is a related to the work done by external force when the when its transport to charge slowly from one position to another is environment containing other charge is rest. कह रहा बाह्य बल द्वारा किए गए कार्य से संबंधित है, जब यह किसी आवेश चार्ज को धीरे धीरे एक स्थिति से दूसरी स्थिति में पहुंचता है तब ये परिवेश में बाकी आवेश विरामावस्था में होते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ये देख लीजिए, option number third electrical potential correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, among the following name the unit of power. Power की यूनिट देखना है तो पा-, पावर की यूनिट वाट होती है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, जेम्स वाट पावर की यूनिट होती है। Next question number, if any elder person, अगर कोई एल्डर पर्सन है, try to read a book at about 25 centimetre from the eye, the image appear blurred, मतलब इमेज सही नहीं दिखता, ब्लर्ड दिखता है। This condition defect of the eye is called, तो उसको कौन सी बीमारी है, तो उसको प्रेसबायोपिया है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा ये देख लीजिए। कह रहा है कि यदि एक बुजुर्ग व्यक्ति के आंख से लगभग 25 सेंटीमीटर की दूरी से एक किताब पढ़ने की कोशिश करता है तो उसे धुंधली दिखाई देती है, तो उसको कौन सी बीमारी है, presbyopia. Option number first correct हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं, ten number question, who among the following contributed to the law of motion. गति के नियम में निम्नलिखित में से किसने योगदान दिया था, तो ये देख लीजिए लॉ ऑफ मोशन किसने दिया था, तो आइजैक न्यूटन ने। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं, in the given below equation Einstein theory. Einstein की इक्वेशन ये थी ई बराबर एम सी स्क्वायर। अब पूछ रहा डज सी स्टैंड फॉर, तो सी की सी क्या होती है, इसमें जो सी होती है इसको क्या कहते हैं, स्पीड ऑफ लाइट कहते हैं, जिसकी वैल्यू होती है थ्री इंटू टेन के पावर एट होती है। और सी को क्या कहते हैं, स्पीड ऑफ लाइट, और सी पूछ भी रहा है तो इसमें option number fourth speed of light correct हो जाएगा। Next question number, which among the following is a standard scientific unit for measuring large quantity of very small entities such atom molecules. ये क्या इसका एक डिफिनीशन है, किसका है, मोल का है। अगर निम्नलिखित में कौन से परमाणुओं अणुओं जैसे बहुत छोटे छोटे तत्वों को बड़ी मात्रा में मापने की एक मानक वैज्ञानिक इकाई है तो मोल से मोल में नापते हैं, तो option number first option correct हो जाएगा। Next question number, one fermi is equal to, एक फर्मी किसके बराबर होती है, ये देख लीजिए टेन के पावर माइनस फाइव या टेन के पावर माइनस टेन। तो एक फर्मी जो होती है वो टेन के पावर क्या होती है, एक फर्मी होती है वो टेन के पावर माइनस फिफ्टीन मीटर होती है। तो ऑप्शन नंबर आप कौन सा करेक्ट करेंगे, ये देख लीजिए ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। Next question number, among the following who gave the quantum theory of hydrogen atom 1913। तो quantum theory of hydrogen atom किसने दिया था, ये देख लीजिए आप, किसने दिया था, नील बोहर ने। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, नील बोहर ने क्वांटम थ्योरी ऑफ हाइड्रोजन, ये सेकेंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which among the following symbol represent the SI unit of electrical resistance. Electrical resistance की एसआई यूनिट क्या होती है, तो आप लोग देख लीजिए ओम होती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है total resistance R of N resistor connected in series. जैसे ये देख लीजिए ऐसे ऐसे कनेक्ट किया गया है, कह रहा है कि ये कनेक्ट किया गया है आर रेजिस्टेंस। तो अगर रेजिस्टेंस वाला आर जो सीरीज में होता है तो उसको जब हम लोग निकालते हैं, आर नेट निकालते हैं, तो R one plus R two करते हैं और आर थ्री करते हैं प्लस में। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा ये देख लीजिए आप, ऑप्शन नंबर आर वन आर टू, ये आपका क्वेश्चन option number third correct हो जाएगा। Next क्वेश्चन number of electric charge means that the total charge of an isolated system remains unchange with time के साथ कौन सा चेंज होता है? तो ऑप्शन नंबर कौन सा? कंजर्वेशन, ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा। विद्युत आवेशों की क्या का अर्थ है कि एक पृथक निकाय का कुल आवेश समय के साथ अपरिवर्तित रहता है, मतलब चेंज नहीं होता, तो वो होता है मोमेंटम। अरे मोमेंटम नहीं, कंजर्वेशन नहीं चेंज होता। Next क्वेश्चन number, different form of electromagnetic wave characterise by wavelength and frequency are. तरंग दैर्ध्य और आवृत्ति द्वारा चिन्हित विद्युत चुंबकीय तरंगों की विभिन्न रूप क्या है? तो ये देख लीजिए, एक्सरे है या फिर इंफ्रारेड, विजिबल लाइट, तो all of these option number D correct हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है is the maximum displacement or distance moved by a point a vibrating body or wave measure from its equilibrium position it is equal to one half the length of the vibration path. तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा है? Amplitude, option number first correct हो जाएगा। स्टूडेंट ये क्वेश्चन थोड़ा फास्ट हम लोग चल रहे हैं, अगर इसका एक्सप्लेनेशन आपको देखना है तो मेरे चैनल पे इसकी पूरी physics chemistry biology कराई गई है, आप लोग एक्सप्लेनेशन के साथ देख सकते हैं, बट बट अभी टाइम नहीं है तो आप लोग फास्ट कर लीजिए। अगर आपको एक्सप्लेनेशन देखना है तो इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर देंगे, आप लोग जाके वहाँ पर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट वो एक्सप्लेन वाली वीडियो देख सकते हैं। चलिए, how does is extrinsic semiconductor behave at absolute zero temperature. कह रहा है कि एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर किस टेम्परेचर पर, कह रहा है कि हाउ मतलब बाह्य अर्धचालक परम शून्य ताप पर कैसे व्यवहार करता है। अगर एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर जीरो डिग्री टेम्परेचर पर कैसा व्यवहार करेगा, ये इंसुलेटर की तरह व्यवहार करेगा, तो first option like insulator. Next question हम लोग biology के शुरू करेंगे। Biology के क्वेश्चन कितने क्वेश्चन आए थे, तो इसमें ट्वेंटी क्वेश्चन किसमें था, physics का था। और देखिए चलिए biology के भी क्वेश्चन कर लेते हैं। कह रहा है कि in class Mammalia which gland is the most unique mammalian characteristic that show the presence of milk producing gland by which the young ones nourish. कह रहा है मैमेलिया में कौन सी ग्रंथि स्तनधारियों का सबसे अनूठा लक्षण है जो दूध उत्पन्न करने वाली ग्रंथियों की उपस्थिति को दर्शाती है जिनसे बच्चे पोषण प्राप्त करते हैं, तो वो कौन सी होती है, मैमरी ग्लैंड होती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हम लोग मैमरी ग्लैंड करेक्ट करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि which among the following term is used when light emitted by living things through chemical reaction in their bodies इसमें कह रहा है ये कहाँ से एनिमल किंगडम से क्वेश्चन दिया गया, कह रहा है निम्नलिखित में किस शब्द का उपयोग तब किया जाता है जब सजीव वस्तुओं में से उनके शरीर की रासायनिक अपक्रियाओं के माध्यम से प्रकाश उत्सर्जित होती हैं। तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि बायोलुमिनेसेंस जो होती है वो किस फाइलम में आती है। तो एनिमल किंगडम के अगर आप टीनोफोरा में जाएंगे, कौन सा C C T E N O P H O R, Ctenophora एक फाइलम है, उसमें बायोलुमिनेसेंस आते हैं जो लाइट को इमिट करते हैं, तो उनकी प्रॉपर्टी होती है, उनका कैरेक्टर होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बायोलुमिनेसेंस किस किस फाइलम का है, तो आपको याद होना चाहिए टीनोफोरा का है, जिसका एग्जाम्पल भी आप याद कर लीजिए। अगर एग्जाम्पल आपको याद रहेगा तो आप क्वेश्चन आसानी होगी करने में, हो सकता है एग्जाम्पल ही पूछ लिया जाए। तो प्लीरोब्रैंकिया आप याद कर लीजिए, P L E U R O B R A N C H I A, अब प्लीरोब्रैंकिया आपको याद होना चाहिए। और एक ऑप्शन दिया गया है प्लीरोब्रैंकिया या टीनोप्लेना, आप ये भी लिख सकते हैं। इसका देख लीजिए C T E N O Cteno P L A N A Ctenoplana, C T E N O P L A N A Ctenoplana. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which among the following are the example of mollusc. तो मोलस्क का एग्जाम्पल आपको बताना है कि मोलस्क का एग्जाम्पल क्या होता है। तो मोलस्क सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम होता है, ये भी एक बार पूछा गया था कि मोलस्क फाइलम जो है ये सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम है। चलिए आप लोग को ये भी पता हो गया कि सेकेंड लार्जेस्ट फाइलम मोलस्क होता है। अब इसका हम लोग का क्या देखना है कि मेंबर देखना है कौन है, तो नटी एंड ऑक्टोपाई स्टारफिश, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा, नॉटली एंड ऑक्टोपाई होता है। और इसका अगर आपको मेंबर तो पाइला वाइला इसमें आते हैं, टास्क सेल आती है, एप्पल पाइला आता है, डेविल फिश, ऑक्टोफिश, ये सब, पिंकटाडा एक होता है, ये भी आता है। तो ढेर सारे मेंबर इसमें हैं, आप लोग रीड डाउन करके जाइए। Next question number, which among the following is a not tissue. इसमें से कौन टिश्यू नहीं है, एडिपोज, ब्लड, न्यूरॉन्स, एरियोलर। तो कौन टिश्यू नहीं है इसमें, न्यूरॉन्स जो होता है ये टिश्यू नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर कौन सही हो जाएगा, ये देख लीजिए। न्यू-, न्यूरल होता तो हो जाता है, यहाँ न्यूरॉन्स है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा इसमें, निम्नलिखित में कौन एक ऊतक नहीं है, तो न्यूरॉन्स ऊतक नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, the wall of internal organ such as the blood vessels, stomach and intestine contains which of the following type of muscle tissue. कह रहा है रक्त नलिकाओं, आमाशय तथा आंत जैसे आंतरिक अंगों की भित्ति में निम्नलिखित में से किस प्रकार का पेशी ऊतक पाया जाता है, तो इसमें स्मूथ मसल्स टिश्यू पाए जाते हैं, तो ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा ये आप लोग देख सकते हैं। अगर आप रक्त नलिकाओं की बात करें, बात करेंगे, आमाशय की, आंत की, तो आप यहाँ से ब्लड वेसल्स, फिर उसके बाद स्टमक, फिर intestine, तो स्मूथ मसल्स पाई जाती हैं। तो option number first. Next question, in all connective tissue except blood the cells secrete fibres of structural protein are called, तो क्या कहते हैं? कोलेजन कहते हैं। तो सभी जितनी भी क्या होती हैं कनेक्टिव टिश्यू होती हैं, सभी फाइबर्स कोलेजन सिक्रेट करती हैं, बट ब्लड जो होती है नहीं करती। Next question, in which among the following stage of cell cycle do the centromere split and chromatid separate. कह रहा कोशिका चक्र की निम्नलिखित अवस्थाओं में से किसमें सेंट्रोमियर का विभाजन होता है और क्रोमेटिड अलग हो जाते हैं, तो वो होता है एनाफेज। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकंड ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। Next question, what is the plane of alignment of the chromosome at metaphasic. अगर मेटाफेजिक प्लेट पर क्रोमोसोम आके ऐसे मध्यावस्था में गुणसूत्र जिस तल पर संरेखित हो जाते हैं उसको क्या कहते हैं, तो उसको मेटाफेजिक प्लेट कहेंगे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, मानव कोशिका में इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का पूर्ण रूप निम्नलिखित में से कौन सा है, तो ये देख लीजिए, which among the following is the full form of endoplasmic reticulum in human is. कह रहा है कि इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मानव कोशिका में इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का पूर्ण निम्नलिखित में से कौन सा है, तो यूकैरियोटिक रेटिकुला, यूकैरियोटिक राइबोसोम। तो फिर नेक्स्ट कह रहा है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है जिसके दो पार्ट होते हैं, smooth endoplasmic, smooth endoplasmic reticulum और रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। ये, ये प्रोटीन को सिंथेसिस करता है, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है। और ये जो होता है ये लिपिड का सिंथेसिस करता है, ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किसका सिंथेसिस करता है, तो लिपिड का। रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम किसका सिंथेसिस करता है, तो प्रोटीन का। ये दोनों मेंबर किसके हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है कि centrosome is an organelle usually containing two cylindrical structure called. कह रहा है सेंट्रोसोम जो होता है ऑर्गेनल होते हैं, ये दो सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर कॉल्ड, उसको क्या कहते हैं, सेंट्रियोल कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखते हैं। तो थोड़ा रेस्ट लिए थे क्योंकि सुबह से ही वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं आप लोग के लिए। तो चलिए क्वेश्चन number eleven, which is not a feature of cell. कह रहा है कौन सी एक विशेषता कोशिका की नहीं है, तो सेल का फीचर क्या नहीं है, all organism are made up of cell, तो ये तो सही है। All cells are same in shape and size, सभी सेल जो होती हैं उनकी आकृति और आकार में एक जैसी होती हैं, तो यही गलत हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। और ये पूछ रहा है कौन सेल की फीचर नहीं है, तो यही सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question, which among the following is responsible for photosynthesis storage of product like starch. कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रकाश संश्लेषण स्टार्च जैसे उत्पाद उत्पादों का भंडारण के लिए जिम्मेदार होता है, तो वो होता है प्लास्टिड। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number, in most higher plant में the thylakoid are arrange in tight stack called. तो टाइट स्टैक कॉल्ड के रूप में कौन रहता है, तो वो होता है ग्रेना। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। ऐसे ऐसे ग्रेना स्टोर होता है थाइलेकॉइड में। तो next question number, in a group of cell having a common origin and usually performing a common function. कोशिकाओं का एक ऐसा समूह है जिनका उद्भव एक ही एक ही से होता है और उनके कार्य भी प्रायः समान होते हैं। तो सेम से ओरिजिन होती है और उनका फंक्शन भी सेम होता है, तो वो होता है टिश्यू। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number, what is term for permanent tissue having many different type of cells. ये कह रहा है उन अस्थायी ऊतकों को क्या कहा जाता है जिनमें कई अलग-अलग प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, तो उनको कहा जाता है कॉम्प्लेक्स टिश्यू। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देख लीजिए, option number complex tissue, complex permanent tissue. तो ऑप्शन नंबर कौन सा, थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which of the following thin wall simple tissue perform a various function. एक टिश्यू है जिसका फंक्शन क्या है, कार्य है फोटोसिंथेसिस करना, स्टोरेज करना और सिक्रीट सिक्रीशन करना। सिक्रीशन करना कह रहा है निम्नलिखित में कौन सी पतली दीवार वाले सरल ऊतक, सरल ऊतक कह रहा है सिंपल टिश्यू है जो प्रकाश संश्लेषण भी करता है, स्टोरेज भी करता है और सिक्रीशन भी करता है। तो कोलेनकाइमा तो प्रोटेक्ट मतलब वो होता है, प्रोटेक्ट करता है, स्क्लेरेनकाइमा, पैरेन्काइमा। तो ये एक ट्रिक है पैरेन्काइमा। पैरेन्काइमा मीन्स पकाना, खाना पकाना, क्या पकाना, पैरेन्काइमा पकाना, क्या पकाना, खाना। तो खाना कैसे पकाएगा, फोटोसिंथेसिस करके ही। तो फोटोसिंथेसिस दिया भी है और स्टोरेज फूड को स्टोर करता है, सिक्रेशन करता है वाटर का। तो ऑप्शन नंबर कौन सा ये सही हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन। तो ये अगर पैरेन्काइमा कोलेनकाइमा पूछता तो कोलेनकाइमा क्या होती है, एक क्वेश्चन और पूछता है, कोल जो सिंपल टिश्यू कोलेनकाइमा होती है इसमें स्टोरेज पूछ लेता है कभी-कभी कि किसका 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 डिपोजिशन होता है। तो आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हैं, हो सकता है क्वेश्चन पूछ ही लिया जाए। तो कोलेनकाइमा ये देख लीजिए, फर्स्ट वाला कोलेनकाइमा की क्या क्या पूछता, ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि जैसे कोलेनकाइमा जो है उसमें जो थिकनिंग होती है कॉर्नर पे वो किसके डिपोजिशन से होता है। तो सेल्यूलोज आप लोग लिख लीजिए, cellulose, cellu L O S E cellulose लिख सकते हैं, हेमी सेल्यूलोज लिख लीजिए और पेक्टिन लिख लीजिए।
H E M E I hemi cellulose, cellulose और पेक्टिन लिख लीजिए, P E C T I N pectin. तो ऐसे आप लिख सकते हैं और याद भी कर सकते हैं कि ये किसकी, इसमें हम तो ऐसे याद किए थे, पी एच सी याद किए थे। पी एच सी से पेक्टिन हो गया, हेमी सेलुलोज और सेलुलोज, यही तीनों कोलेनकाइमा टिश्यू के लिए मतलब वो क्या होती हैं, डिपोजिशन होता है इसी का, तो आप लोग लिख सकते हैं। Next question, which among the following type of root arise from part of the plant other than the radicle. अगर कोई भी करा निम्नलिखित में से किस प्रकार की जड़ें मूलांकुर की बजाय पौधे के अन्य भागों से निकलती हैं, तो अगर ये रूट जो होती है एराइज हो जाती हैं प्लांट के अदर पार्ट से रेडिकल को छोड़ के, तो वो ऐसी रूट को क्या कहते हैं, एडवांटेशियस रूट। तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। Next question number, what is the called if a fruit is formed without fertilization of the ovary. यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। यदि कोई फल अंडाशय के निषेचन के बिना बनता है तो उसको क्या कहते हैं, पॉलीकार्पिक कहते हैं, आप पार्थिनोकार्पिक कहते हैं। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन पार्थिनोकार्पिक करेक्ट हो जाएगा। यहीं पे पार्थिनोजेनेसिस भी देख लेते हैं, ये भी क्वेश्चन पूछे जाने के चांस रहते हैं। तो P A R T H E N E G E N E S I S parthenogenesis होता है। पार्थिनोजेनेसिस का मतलब होता है इसमें फीमेल जो होती है, फीमेल आपको पार्थिनोजेनेसिस में फीमेल गैमीट बन जाता, ये अगर पूछेगा तो ऑर्गेनिज्म कहीं ना कहीं देगा, ये ऑर्गेनिज्म के केस में होता है। तो ऑर्गेनिज्म के केस में अगर पूछता है कि ये ऑर्गेनिज्म के केस में अगर पूछेगा तो पार्थिनोजेनेसिस हो जाता है और इसमें विदाउट फर्टिलाइजेशन से फीमेल गैमीट बन जाती है, तो ये हो जाता है पार्थिनोजेनेसिस। नेक्स्ट, और अगर फल के मतलब फ्रूट में पूछेगा तो पार्थिनोकार्पिक होता है, और ऑर्गेनिज्म में पूछेगा तो पार्थिनोजेनेसिस होगा। Next question, what is called breakdown of glucose to pyruvic acid. अगर आप देखेंगे एक ग्लूकोज से एक ग्लूकोज से कितने पायरुविक टू पायरुविक एसिड बन जाता है, तो ये क्रिया होती है किसमें, ये होती है ग्लाइकोलिसिस में। तो ग्लाइकोलिसिस ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Next question, which among the following is process that lead to complex oxidation of organic substance in presence of oxygen and release CO2 water and large amount of energy present in the substrate. कह रहा है निम्नलिखित में कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जिसमें ऑक्सीजन की उपस्थिति में कार्बनिक पदार्थों का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है तथा CO2 जल और सबस्ट्रेट में उपस्थित ऊर्जा अधिक मात्रा में मुक्त करती हैं, तो वो होती है एरोबिक रिस्पायरेशन, क्योंकि ऑक्सीजन और CO2 दोनों यूज और रिलीज किए जा रहे हैं, तो जिसमें ऑक्सीजन यूज किया जाता है वो एरोबिक रिस्पायरेशन होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देख लीजिए स्टूडेंट नंबर 21, which among the following is the ratio of the volume CO2 evolve to volume oxygen consume respiration. कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा श्वसन के समय विमुक्त होने वाली CO2 की मात्रा तथा उपयोग की जाने वाली O2 की मात्रा अनुपात क्या कहते हैं? तो रिस्पायरेटरी क्वेश्चन कहते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन आप लोग एक बार ये, यही रिस्पायरेटरी क्वेश्चन जो पूछा गया था, एक बार ये भी पूछा गया था, फार्मूला 3-4 बना के दिया गया था और पहुँच उसका एग्जैक्ट फार्मूला बताना था। तो ये वॉल्यूम होता है, वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ CO2 ऊपर लिखेंगे। ये एकदम वीडियो में मैंने एकदम एग्जैक्ट मतलब क्या उसको कॉन्सेप्ट और ट्रिक भी बताया है। Volume of CO2 evolve upon volume of oxygen consume. तो जो हम लोग वो लेते हैं उसको नीचे रखते हैं ऑक्सीजन, तो आप वॉल्यूम ऑफ ऑक्सीजन को नीचे रखेंगे और वॉल्यूम ऑफ CO2 जो जिसको निकालेंगे उसको ऊपर रखेंगे। ये आपको पता होना चाहिए। और ये भी पूछा जाता है रिस्पायरेटरी क्वेश्चन जो होता है फैट का कितना होता है, कोई भी फैट दे दिया दिया या एग्जैक्ट फैट लिख दिया जाता है या कोई फैट दिया होता है उसका रिस्पायरेटरी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो याद कर लीजिए 0.7 किसका होता है, फैट का होता है। अगर प्रोटीन का पूछता है तो प्रोटीन का कितना होता है, 0.9 होता है। ये आप लोग अपना नोट डाउन कर सकते हैं। और तो ये आप लोग और एक पूछा जाता है फैट हो गया, कार्बो, कार्बोहाइड्रेट का पूछा जाता है तो कार्बोहाइड्रेट का यहीं पे लिख लीजिए, कार्बोहाइड्रेट का 1 होता है। तो इतना आप लिख लेंगे, इसी में से अगर देना होगा तो दे देगा। कार्बोहाइड्रेट का 1 हो गया, फैट का 1 से कम हो गया 0.7, प्रोटीन का 1 से कम हो गया 0.9 और कार्बोहाइड्रेट का 1 हो गया। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। Next क्वेश्चन, Krebs cycle is also known as which among the following. कह रहा है क्रेब्स चक्र निम्नलिखित में से किसके रूप में जाना जाता है? तो Krebs cycles also known as which among the following, तो ये सिट्रिक एसिड भी कहते हैं क्रेब्स साइकिल को, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। Next क्वेश्चन number, which among the following is the full form of oxaloacetic acid in citric acid cycle. तो ओ ओ ओ ए ए को ऑक्सैलोएसिटिक एसिड कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, सेकेंड ऑप्शन ऑक्सैलो ऑक्सी एरवी, ये नहीं, I S C option third option number correct होगा, oxaloacetic acid. Next क्वेश्चन number, which among the following is the common name of Triticum aestivum. तो ट्राइटिकम एस्टिवम व्हीट गेहूं का नाम होता है साइंटिफिक नेम, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा।
Next number question, which among the following is functional unit of kidney. अब ये न्यूरॉन्स पे जाएगा, नेफ्रॉन पे। किडनी की जो फंक्शनल यूनिट होती है वो नेफ्रॉन होती है। The structure the actually produce urine in the process removing waste and excess substance from the blood. निम्नलिखित में कौन सा गुदे किडनी की एक कार्यात्मक क्रियात्मक इकाई है? ऐसी संरचना जो वास्तव में रक्त से अपशिष्ट और अतिरिक्त पदार्थों को हटाने की प्रक्रिया में मूत्र का उत्पादन करती है, तो वो होती है नेफ्रॉन। किडनी की यूनिट इन, क्या होती है? फंक्शनल यूनिट जो होती है वो नेफ्रॉन्स होती है। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आप लोग देख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये long narrow folded or coiled tube extending from the stomach to the large intestine and is the region where most digestion and absorption of the food take place. एक लंबी संकीर्ण मुड़ी हुई या कुंडलित नलिका जो पेट से बड़ी आंत तक फैली हुई है और यह वह क्षेत्र है जहां भोजन का अधिकांश पाचन और अवशोषण होता है, तो इसको स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Which of the following option define peristalsis. Peristalsis क्या होती है? ये इनवॉलेंट्री मूवमेंट होती है, अपने आप होती है, ना कि मेरे इच्छा अनुसार होती है। हम लोगों को कोई इच्छा नहीं होती है कि पेरिस्टालसिस लाओ आज बंद कर दें कल कराएंगे, ऐसा नहीं, इनवॉलेंट्री होती है। और ये लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स उसमें दोनों पाए जाते हैं, तभी तो खाने का जो हम लोग फूड लेते हैं वो अच्छे से पिस जाती है, क्योंकि उसमें लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स दोनों पाई जाती हैं। तो involuntary movement, longitudinal and circular muscles दोनों पाई जाती है। Which of the following option peristalsis को यही तो डिफाइन कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 स्टूडेंट देख लीजिए, which one among the following is correct match. अब इसमें कह रहा है कौन सा करेक्ट दिया गया है, तो ये देख लीजिए सिफाइलिस क्या होती है, ये ट्रेपोनेमा पालिडम होती है, पालिडम से होती है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। एड्स बेसिलस दिया गया, ये गलत हो जाएगा, तो ये सब गलत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, इसमें क्वेश्चन नंबर 29, which among the following type of cancer occurs in tissue like bone और मसल्स। इसमें कह रहा है हड्डियां या मांसपेशियों जैसे ऊतकों में निम्नलिखित में से किस प्रकार का कैंसर होता है, तो ये होता है सार्कोमा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा, जो हड्डियों और मांसपेशियों जैसे ऊतकों की प्रकार की कैंसर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30, ELISA test enzyme linked immunosorbent assay test used किसके लिए किया जाता है, तो ये देख लीजिए only hepatitis TB and AIDS, केवल हेपेटाइटिस टीबी और एड्स। तो ऑप्शन नंबर कौन सा इसमें करेक्ट होगा, ये देख लीजिए hepatitis TB AIDS, only hepatitis कहाँ पे है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, हाइड्रोफोबिया उस व्यक्ति को प्रभावित कर सकता है जो पीड़ित होता है किससे, जो कुत्ता काटता है तो हाइड्रोफोबिया हो जाती है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, डॉग बाइट्स।
Second option. Next question number देख लेते हैं। कह रहा है aperture of pupil is controlled by, जो एपर्चर जो प्यूपिल को कौन कंट्रोल करती है, तो आइरिस। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन आइरिस करेक्ट हो जाएगा। आइरिस का फंक्शन क्या होता है, आइरिस जो है ये क्या करती है, आइरिस जो होती है ये मसल्स होती हैं। आइरिस में क्या है, आयरिस, आइरिस मीन्स आइरिस, एक बार ये भी क्वेश्चन पूछा गया था कि ये तो प्यूपिल की डायमीटर को कंट्रोल करती है ना आइरिस, तो आइरिस जो होती है पिगमेंटेड होती है। एक बार ये भी पूछा गया था आइरिस पिगमेंटेड होती है कि नहीं, तो आइरिस पिगमेंटेड होता है, इसी को तो कहते हैं काला पंखा, तो यही तो कंट्रोल करती है प्यूपिल की डायमीटर को। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, पर ये कह रहा है कि इसमें आइरिस थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। Next question number, which of the following pairs of enzyme is found in the pancreatic juice. जो पैंक्रियाटिक जूस में कौन कौन सी एंजाइम पाई जाती है, तो ट्रिप्सिन और लाइसी, लाइपेज, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which among the following body function is controlled by medulla oblongata. तो मेडुला ऑब्लांगेटा क्या क्या, breathing, blood pressure, heart rate, ये सभी को मेडुला ऑब्लांगेटा मेंटेन करती है। तो option number fourth all of this correct हो जाएगा। Next question number, which among the following is example of arthropoda. अब आप आर्थ्रोपोडा का एग्जाम्पल बताइए। सेंटीपीड, स्पाइडर, क्रैब्स, ये सभी क्या हैं, ये आपको आर्थ्रोपोडा के मेंबर हैं। तो आर्थ्रोपोडा के मेंबर आप एनी, एनिमल किंगडम आप ज़रूर पढ़ के जाएं, वहाँ से क्वेश्चन आने के हंड्रेड परसेंट चांस रहेंगे। तो आप एनिमल किंगडम एकदम पढ़ के जाएं, क्योंकि वहाँ से आपको जैसे एक क्वेश्चन और बता दे रहे हैं, हो सकता है क्वेश्चन आ जाए एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, बार बार क्वेश्चन पूछता है कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन किस में किस में होता है। तो एक्सटर्नल मतलब जो बाहरी फर्टिलाइजेशन होता है, जैसे मान लीजिए पानी में है तो बाहरी फर्टिलाइजेशन करेंगे, पानी में आके करेंगे। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं हेमिकार्डेटा एक लिख लीजिए, H, H, H E M I hemi C O R D A T A Hemichordata लिख लीजिए। फिर उसके बाद इकाइनोडर्मेटा लिख लीजिए, E C H I N O echinoder D E R M A T A Echinodermata लिख लीजिए। ये सब फाइलम है। और आप लिख सकते हैं टीनोफोरा भी लिख लीजिए, C T E N O Ctenophora, Ctenophora लिख लीजिए। और आप एक लिख सकते हैं बोनी फिश लिख लीजिए, ये यहाँ, यहाँ भी होती है। जो बोनी फिश होती हैं, कार्टिलेजिनस फिश नहीं, बोनी फिश जो होती है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है। और आप एल्गी तो लिखेंगे, एल्गी होती है। और एक शायद कौन सी एल्गी और एम्फीबियंस लिख लीजिए, जो मेढक जिसमें आते हैं amphibians, A M P H I M P B I A N S amphibians लिख लीजिए। और एक सिलेंट्रेटा भी लिख लीजिए, इसके भी ये भी फाइलम जो मेंबर होते हैं, C E L E N N T R A T S, Coelenterata आप लोग लिख लीजिए। तो इसमें इतना आपका क्या होंगी जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं, तो ये लिख लीजिए। और कभी-कभी पूछ, पूछता है कौन कौन ट्रू फिश हैं और कौन फॉल्स फिश हैं। तो फॉल्स फिश जो होती हैं तो ऑप्शन में अगर फॉल्स फिश पूछता है तो झूठी मछली कौन है, तो आप लोग ये जान लीजिए फॉल्स फिश जो होती हैं ये ऑप्शन में ज़रूर मिलेगा आपको सिल्वर फिश। ये, ये क्या होती है, ये फॉल्स फिश होती है। सिल्वर फिश आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। और एक स्टार फिश भी लिख सकते हैं, S T A R star fish, ये फॉल्स फिश हैं। तो फॉल्स फिश का example hag fish, jelly fish, ये सभी होती हैं। कैटल फिश होती है, क्राई फिश, ये भी लिख लीजिए, क्राई फिश होती है, ये भी फॉल्स फिश होती है। तो ऐसे ऐसे आप नोट डाउन कर लीजिए और अगर क्वेश्चन आता है तो आपको गलत नहीं करने हैं। Next question number, which among the following is the main feature of phylum Hemichordata. अब आपको हेमिकार्डेटा फाइलम को पता होगा तभी ये क्वेश्चन आप लोग कर पाएंगे। हेमिकार्डेटा का फंक्शन क्या होता है, हेमिकार्डेटा जब कार्डेटा को डिवाइड किया गया था तो हेमिकार्डेटा में जैसे क्या आता है, जैसे उसमें प्रबोसिस, कॉलर, ट्रंक, बलेनोग्लोसस, साइकोग्लोसस, यही सब उसमें आते हैं। तो इसका देख लीजिए वार्म लाइक कह रहा है, वार्म लाइक ये तो एकदम सही है। Worm like with proboscis, collar और ट्रंक पाई जाती है, जिसके एग्जाम्पल बलेनोग्लोसस और साइकोग्लोसस होती है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, कॉम्प्लेट्स ये नहीं होगा, इसमें first option worm like with proboscis, collar और ट्रंक पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है in case of frog what is winter sleep. अगर विंटर स्लीप करेगा तो अगर ऐसे याद कर लीजिए डब्ल्यू एच, विंटर स्लीप में किस में जाएगा, हाइबरनेशन में। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which among the following is not a part of thorax of cockroach. निम्नलिखित में से कौन सा तिलचिट्टे के वक्ष भाग का हिस्सा नहीं है, तो प्रोटोनिमा होता है। प्रोटोनिमा जो होता है, प्रोटोनिमा आप लोग देख लीजिए, प्रोटोनिमा जो होता है ये तिलचट्टे का हिस्सा नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोग ये देख लीजिए, तो ऑप्शन नंबर आप फर्स्ट करेक्ट कर सकते हैं। Next question number, which among the following is not a type of gland. तो इसमें कौन सी ग्लैंड नहीं है, हाइपोथैलेमस, पैंक्रियाज, ओवरी, ये सभी ग्लैंड हैं जो हार्मोन को सिक्रीट करती हैं, बट टेंडन जो होती है ये, ये ग्लैंड नहीं होती है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which among the following junction facilitate the cells of communicate with each other by connecting the cytoplasm of adjoining cell for rapid transfer of. तो रैपिड ट्रांसफर जैसे पूछे तैसे गैप जंक्शन आप लगाएंगे, तो ऑप्शन नंबर कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट में हम लोग केमिस्ट्री के कुछ क्वेश्चन देखते हैं कि इसमें बीस ट्वेंटी क्वेश्चन केमिस्ट्री के भी दिए होंगे, दि-, दे, दिए, दिए गए थे, पूछे गए थे, तो ट्वेंटी क्वेश्चन केमिस्ट्री के भी डिस्कस कर लेते हैं। स्टूडेंट आज हम लगभग कितने वीडियो सुबह से बना चुके हैं, लगभग आज हम चार वीडियो बना चुके हैं।
अगर दो वीडियो से आप ज़्यादा बनाते हैं, आप बना के देख लीजिए तो आप बना नहीं पाएंगे, गारंटी है आप बोल नहीं पाएंगे। तो आज मैं चार वीडियो बना दिया हूँ, बना दिया हूँ, इसीलिए हमें दिक्कत हो रही है। तो चलिए अभी केमिस्ट्री की शुरू करते हैं थोड़ी देर में। चलिए स्टूडेंट, हम लोग केमिस्ट्री के भी इसी एक ही वीडियो में हम लोग physics biology chemistry तीनों कर रहे हैं और ये GSVM का पेपर है। तो स्टूडेंट आप लोग अभी अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें और चैनल को मैक्सिमम ग्रोथ करें, सब्सक्राइब नंबर इंक्रीज कराएं तेज़ी से। तो चलिए हम लोग physics की कर चुके हैं और biology chemistry की करने चल रहे हैं। तो ये GSVM मेडिकल कॉलेज कानपुर 2020 Bsc nursing का पेपर है, जो एक बार हम लोग देख के जाएंगे। हो सकता है दो से एक से दो क्वेश्चन आ जाए या दो से तीन क्वेश्चन, कॉन्सेप्ट जितना बताए हैं लगभग आपको तीन चार क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएंगे। तो अगर कॉन्सेप्ट भी आप लोग देख के जाएंगे तो चार क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि प्रत्येक पदार्थ में अद्वितीय अथवा विशिष्ट गुण होते हैं जिन्हें भौतिक गुणों और रासायनिक गुणों के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। निम्नलिखित में से किसमें रासायनिक गुण नहीं होता है? Every substance has unique characteristic property classify as physical property, chemical property. Which of the following does not include chemical properties? तो केमिकल प्रॉपर्टीज किसकी सेम नहीं होती? मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट की। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन पे टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, who among the following gave the law of gas volume which state that the ratio between the volumes of gaseous reactant and product can be expressed in simple whole number. कह रहा है गैसीय आयतनों का नियम निम्नलिखित में से किसने दिया, जिसमें कहा गया है कि गैसीय अभिकारकों और उत्पादों के आयतनों के बीच का अनुपात सरल पूर्ण संख्याओं में व्यक्त किया जा सकता है, तो उनको गैलुसेक नियम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number, there are three common scale to measure temperature, which among the following incorrect. कह रहा है कि टेम्परेचर को हम लोग तीन स्केल में मेजर करते हैं, तो वो मेजर देखना है कि कौन कौन किस किस में हम लोग मेजर करते हैं। तो हम लोग तो सेंटीग्रेड में भी टेम्परेचर को मेजर करते हैं, फ़ारेनहाइट में भी और केल्विन में भी, और ये तीनों दिया है। तो फिर कह रहा है इसमें से कौन गलत है, तो गलत कोई नहीं है, इसीलिए option number none of these, इनमें से कोई भी नहीं, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। Next question number, one mole contains exactly how much elementary entities. कह रहा है एक मोल में सही संख्या में कितने मूलभूत तत्व हैं, तो six point zero two three into ten के पावर ट्वेंटी थ्री मालिक्यूल होते हैं। कितने किस में होते हैं? एक मोल में होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही करेक्ट हो जाएगा।
Next question number, in the given reaction identify the element that is getting reduce. ये क्वेश्चन कह रहा है दी गई अपक्रिया में उस तत्व की पहचान करें जिसका अपचयन हो रहा हो। तो ये कह रहा है किसका रिडक्शन हो रहा है, हमको ये देखना है। तो रिडक्शन किसका हो रहा है, इसमें देख लीजिए जिंक दे रहा है प्लस टू एच पॉजिटिव दे रहा है, और यहाँ से जिंक यहाँ तो जीरो था, यहाँ पे किस में आ गया पॉजिटिव, कितने पॉजिटिव, टू पॉजिटिव में, तो इसका ऑक्सीडेशन हो गया, तो ऑक्सीडेशन पूछ नहीं रहा है। फिर प्लस हाइड्रोजन दे रहा है टू, तो यहाँ जीरो हो गया, यहाँ प्लस था, प्लस से जीरो का आना रिडक्शन कहलाता है। रिडक्शन मीन्स घटना होता है, ये आप नोट डाउन कर सकते हैं। और ऑक्सीडेशन मीन्स होता है बढ़ना। तो तो जिंक का इसमें क्या हो रहा है देख लीजिए, जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है और हाइड्रोजन का रिडक्शन, तो हाइड्रोजन का ये रिडक्शन पूछ भी रहा, तो option number third hydrogen correct हो जाएगा। Next question number, among the following which is are redox reaction. अब आपको पता होना चाहिए कि रेडॉक्स रिएक्शन किसको कहते हैं। रेडॉक्स रिएक्शन उसको कहते हैं जिसमें ऑक्सीडेशन भी हो, ऑक्सीडेशन भी हो एंड रिडक्शन भी हो। तो दोनों अगर एक ही रिएक्शन में होगा तो उसको रेडॉक्स रिएक्शन कहते हैं। तब आप ये क्वेश्चन अब एकदम सिंपल सॉल्व कर पाएंगे। देख सकते हैं इसमें सोडियम कहाँ से एन ए सी एल, इसमें पॉजिटिव जा रहा है, यहाँ निगेटिव, यहाँ क्लोरीन का रिडक्शन हो रहा है, सोडियम का ऑक्सीडेशन हो रहा है, तो दोनों हो रहा है इसमें। और सेकंड में देख लीजिए आयरन का क्या हो रहा है रिडक्शन, और इसमें सी ई जो है इसमें रिडक्शन हो रहा है, इसका ऑक्सीडेशन, तो इसमें भी दोनों है। तो ऐसे ये ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा। तीनों में तीनों रेडॉक्स रिएक्शन है जिसमें ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, ये मिक्सचर ऑफ पोटेशियम नाइट्रेट, जैसे ही पोटेशियम नाइट्रेट का मिक्सचर उसमें दे दिया तैसे क्वेश्चन तुरंत आसान कर दिया। पोटेशियम नाइट्रेट पाउडर चारकोल के साथ और सल्फर के साथ, तो उसको क्या कहते हैं, गन पाउडर कहते हैं। Next question, which among the following is monomer of natural rubber. तो इस क्वेश्चन में कह रहा है निम्नलिखित में कौन सा प्राकृतिक रबर का मोनोमर एकलक है, तो वो होगा isoprene. Option number first correct हो जाएगा। आइसोप्रीन जो होता है ये नेचुरल रबर का मोनोमर होता है। Next question number nine, which one among the following is good conductor of electricity. इसमें से गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कौन है, क्लोरीन है, सल्फर है, ब्रोमीन है, रेडियम। तो option number fourth radium correct हो जाएगा। Next question number, retinol is also an active form of which among the following. ये रेटिनॉल की बात कर दिया, आई की बात कर दिया, तो विटामिन ए हमको ढूंढना पड़ेगा ऑप्शन में। तो ये देख लीजिए कहाँ पे विटामिन ए है, तो ऑप्शन नंबर फोर्थ विटामिन ए करेक्ट हो जाएगा। Next क्वेश्चन number, which among the following are the principal constituent of petroleum and natural gas. ये क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैसें के प्रमुख घटक कौन हैं? तो कार्बन ही होते हैं, ये पेट्रोलियम और गैस कार्बन नंबर होते हैं। तो हाइड्रोकार्बन आपका करेक्ट हो जाएगा। हाइड्रोकार्बन में क्या आते हैं? एल्केन आएगा, एल्कीन आएगी, फिर उसके बाद आपका आएगा एल्काइन आएगा, ये सब आपके इसमें आते हैं। Next question, which among the following is most commonly used as an automotive antifreeze. निम्नलिखित में से किसका उपयोग ऑटोमोटिव एंटीफ्रीज के रूप में सबसे अधिक किया जाता है? तो वो होता है इथाइलिन ग्लाइकॉल। इथाइलिन ग्लाइकॉल का हम जहाँ कोल्ड में यूज कर सकते हैं फ्रीज में, तो ऑप्शन नंबर कौन सा इथाइलिन ग्लाइकॉल को यूज किया जाता है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। Next question number, in a lead storage battery the opening of cathodic grid is filled with which of the following statement. कह रहा लेड स्टोरेज बैटरी में कैथोडिक ग्रिड के छिद्र को निम्नलिखित में से किस पदार्थ से भरा जाता है? तो वो होता है lead dioxide, option number second correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ये कह रहा है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा आपको ये क्वेश्चन देख लीजिए, इसको थोड़ा एक्सप्लेन भी कर देते हैं क्योंकि इसमें चार नाम भी दिया गया है। चलिए एक्सप्लेन कर देते हैं। Which among the following principle, यहीं से आप देख लीजिए, यहीं से आप क्वेश्चन पकड़ेंगे। No two, no two electron in an atom can have the same state or या कॉन्फ़िगरेशन। अगर दो इलेक्ट्रॉन मतलब किसी भी सबसेल में कह रहा नो टू इलेक्ट्रॉन एक ही, जैसे ये सबसेल मान लीजिए यस है, तो कह रहा ऐसे नहीं हो सकते, यही कह रहा no two electron in atom can have same state, same state में नहीं हो सकते। तो ये किसका रूल था? न्यूटन्स लॉ है, बोहर्स थ्योरी है, या हुंड्स या पाउली एक्सक्लूजन। तो option number fourth Pauli exclusion सही करेंगे। तो पाउली एक्सक्लूजन, पाउली ने क्या कहा था हम हिंदी में बता देते हैं। पाउली ने कहा था कि प-, किसी भी आइटम में, किसी भी आइटम के दोनों इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्याएँ समान नहीं हो सकती, यही कहा था। जैसे हम आपको बता दे रहे हैं, ये देख लीजिए, जैसे मान लीजिए पी सबसेल बना लीजिए, पी में कितने ऑर्बिटल, तीन, तो इसमें कह रहा है कि ये ऐसे तो हो सकते हैं, कह रहा है कि ऐसे नहीं हो सकते, दो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग जो होती है ये सेम डायरेक्शन में नहीं हो सकती है, पाउली का था। यहीं पे आप हुंड्स देख लीजिए, ये थर्ड वाला हुंड ने क्या कहा था, हुंड ने कहा था if any subshell pairing of electron occur if an ion only if each orbit of subshell contains one electron. ये हुंड्स हिंदी में बता दे रहे हैं, हुंड्स ने कहा था, मान लीजिए पी सबसेल बता बना दिए और कह रहा है कि पी सबसेल के ऑर्बिटल में जो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होगी, मान लीजिए तीन है, तो पहले मान लीजिए ये आ गया एस पी, एस पी, ये डी एस, ये आ गया थ्री थ्री डी फाइव आ गया। तो मान लीजिए three three P six, three P four आ गया, थ्री क्योंकि पी सब सेल बनाए हैं तो थ्री पी फोर मान लीजिए आ गया। अब फोर इलेक्ट्रॉन भरना है तो हुंड्स ने कहा था कि आप ऐसे इसको भरेंगे, ये नहीं कि यहाँ पे ये ऐसे नहीं करेंगे। हुंड्स ने कहा था मान लीजिए पी सबसेल आप बना दीजिए और चार इलेक्ट्रॉन भरना है, तो ऐसे नहीं आप कर सकते कि ऐसे कर देंगे, ऐसे नहीं कर सकते। पेयरिंग आप करना है लेकिन पहले आपको एक एक इलेक्ट्रॉन सबको दे देंगे, फिर आप पेयरिंग करेंगे, यही हुंड्स ने कहा था। और एक रूल है यहीं जान लीजिए, वो है आप बाउ रूल। आप बाउ रूल एन प्लस एल पे चलता है, अगर क्वेश्चन पूछेगा तो ये सही हो जाएगा। एनर्जी के आर्डर में आपका आप बाउ जो A U F B A U Aufbau rule था, आप बाउ रूल जो है वो एनर्जी, एनर्जी का आर्डर फॉलो करता है, एन प्लस एल रूल आप फॉलो करता है। आप ये भी देख लीजिए यहीं पे ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम अगर पूछता है क्वेश्चन कि orbital R B I T A L orbital A N G U L A R angular momentum पूछता है तो आप कौन सा फार्मूला लगाएंगे, म्यू इक्वल टू होता है, ये फार्मूला आपका लगेगा L into L plus one, ये फार्मूला आप लगाएंगे और बाहर लिखेंगे एच अपान टू पाई। इतना फार्मूला आपको याद होना चाहिए, तब आप ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम निकाल पाएंगे। अब एन तो आप जानते ही होंगे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है, जितना एन रहेगा, जैसे मान लीजिए ये एन की वैल्यू आपको होती है वन टू थ्री फोर, जैसे के एल एम एन ये होती है, और एल की वैल्यू आप तो निकाल ले जाएंगे, एजीमेथल क्वांटम नंबर होता है, जैसे जीरो वन टू थ्री, यहाँ पे एस पी में रहेगा तो वन हो जाएगा, डी में रहेगा तो टू हो जाएगा, एफ में रहेगा तो थ्री हो जाएगा। ऐसे एल की वैल्यू आप निकाल के वहाँ पे रख देंगे। Next क्वेश्चन number fifteen, what is the oxidation number of F E plus three. अब इसमें कह रहा है कि एफ ई प्लस थ्री, एकदम simple question, F E plus three में कह रहा है कि ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, तो भैया तुम पहले ही प्लस थ्री दे दिए तो फिर प्लस थ्री होगा, ऑक्सीडेशन तो पहले दे दिए तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यह क्वेश्चन एकदम सिंपल पूछा था। हुई ऐसे ही क्वेश्चन यहाँ पे भी सिंपल क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सिंपल क्वेश्चन लगभग ये समझिए कि आपके सिंपल क्वेश्चन कितने रहने वाले हैं cpnet में, तो आपके फोर्टी क्वेश्चन टोटल मिला के हंड्रेड में फोर्टी क्वेश्चन सिंपल होंगे, बट आपसे सिंपल क्वेश्चन ही गलत हो जाते हैं तो वहीं पे सिलेक्शन आपको अच्छी कोर्स नहीं मिल पाते हैं। तो आपके जो आ, मतलब सिंपल क्वेश्चन हैं वो आपको गलत नहीं करने हैं, वो सही करने हैं, तो आप लोग प्लीज़ सही करके ज़रूर आइएगा। चलिए क्वेश्चन को सिक्सटीन को देखते हैं। Which among the following is the oxidation state of group सेकेंड मेटल। तो ग्रुप सेकेंड जो एल्कलाइन अर्थ मेटल होता है उसका सेकेंड ग्रुप का जो ऑक्सीडेशन नंबर होता है प्लस टू ही होता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा ये देख लीजिए, थर्ड ऑप्शन नंबर करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which among the following is synthetic resin prepared by polymerization of acrylonitrile. निम्नलिखित में से कौन सा एक सिंथेटिक रेजिन है जिसे एक्राइलोनाइट्राइल्स के बहुलीकरण द्वारा तैयार किया जाता है? तो पॉलीएक्राइलोनाइट्राइल, तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कह रहा है which among the following correctly define redox reaction. अब रेडॉक्स रिएक्शन में ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों होता है, तो इसमें क्या इन्वॉल्व होगा? Involve change in oxidation number of its interacting species. जो दोनों स्पीसीज रहेंगी उसी में ऑक्सीडेशन नंबर जो होता है, मान लीजिए जैसे F E plus two, F E plus two है तो ऑक्सीडेशन ही तो चेंज होता है यहाँ पे जाके, तो वही कह रहा है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि रेडॉक्स रिएक्शन में ऑक्सीडेशन का ही चेंज होता है आपस में। Next question number, which among the following correctly denote combination reaction. ये कॉम्बी रिएक्शन दे रहा है और कौन सा कह रहा है इसमें रिएक्शन बेस्ट है, मतलब रिएक्शन लिखने का सही तरीका है, तो ए प्लस बी को ए बी लिख सकते हैं, तो ये एकदम सही एग्जैक्ट है, तो ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का last number question, in the given reaction identify the oxidising agent. दी गई अपक्रिया में ऑक्सीकरण पदार्थ को पहचानना। अभी एक क्वेश्चन दिया था उसमें रिड्यूसिंग एजेंट को पहचानना था, इसमें ऑक्सीडाइजिंग एजेंट को पहचानना है। तो यहाँ सोडियम जीरो था, यहाँ सोडियम पॉजिटिव हो गया, तो सोडियम का तो क्या हो रहा है ऑक्सीडेशन, तो ऑक्सीडेशन उसी का होता है जो दूसरा एक होता है वो अपने आप को रिड्यूस करता है और दूसरे आप को ऑक्सीडाइजिंग करता है। तो सोडियम का तो ऑक्सीडेस ऑक्सीडाइज हो रहा है ना, तो कोई तो करेगा तभी तो ऑक्सीडाइज होगा। तो वाटर ऑक्सीडाइज कर दे रहा है सोडियम को, सोडियम जीरो से प्लस में चला जा रहा है, तो कौन सा वाटर ही करेक्ट हो जाएगा, वाटर ही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा तभी तो सोडियम को ऑक्सीडाइज करेगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट है, ऑप्शन नंबर देख लीजिए, फर्स्ट ऑप्शन वाटर दिया गया वही करेक्ट हो जाएगा। स्टूडेंट चलिए हम लोग कुछ क्वेश्चन को दो चार क्वेश्चन और देख लेते हैं जो आने के चांस हैं। थोड़ा इनऑर्गेनिक का क्वेश्चन देख लेते हैं, आप लोग बता देते हैं तो आप लोग नोट डाउन भी कर सकते हैं। क्वेश्चन हार्ड वाटर से क्वेश्चन है कि हार्ड वाटर जो होता है, ये मान लीजिए हार्ड वाटर है, हार्ड वाटर को, हार्ड वाटर को आप टेम्पोररी हार्डनेस कैसे सक, कर सकते हैं और परमानेंट हार्डनेस कैसे कर सकते हैं। तो टेम्पोररी मतलब कुछ समय के लिए, T E M P O R A R Y, temporary hardness. Temporary hardness अगर आपको करना है हार्ड वाटर को, तो आपको उसमें बाइकार्बोनेट मिलाना पड़ेगा। क्या मिलाना पड़ेगा? टेम्पोररी करने के लिए by B I C A R carbonate मिलाना पड़ेगा। किसके? सोडियम और सोडियम नहीं, सोडियम नहीं, यहाँ पे गलत हो जाएगा, सोडियम नहीं, कैल्शियम और मैग्नीशियम के आपको बाइकार्बोनेट मिलाने पड़ेंगे, तब आपका टेम्पोरेरी कुछ समय के लिए आप हार्ड वाटर को क्या कर सकते हैं, हार्डनेस प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे सी ए देख लीजिए, जैसे C A calcium bicarbonates H C O three मिलाएंगे, या फिर मिला सकते हैं magnesium bicarbonate M M H C O three मिला सकते हैं। तो ये मिला के आप टेम्पोररी कुछ समय के लिए कर सकते हैं। अगर आप permanent P E R M A N E N T permanent hardness करना है तो आपको क्लोराइड एंड सल्फाइड के मैग्नीशियम और कैल्शियम के क्लोराइड और सल्फाइड आपको मिलाने पड़ेंगे। जैसे C A C L two मिलाना पड़ेगा, M G C L two मिलाना पड़ेगा, तो C A C S O four भी मिला सकते हो, तो और M G S O four भी मिला सकते हो। तो ये परमानेंट के लिए होता है। अब क्वेश्चन पूछ, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टेम्पोररी हार्डनेस अगर आपको करना है तो क्या मिलाना पड़ेगा, तो बाइकार्बोनेट ऑफ मैग्नीशियम और कैल्शियम आयन। और परमा ये, ये भी क्वेश्चन पूछता है कभी-कभी कि आप hardness of the temporary hardness जो वाटर होता है उसको कैसे रिमूव करोगे। अभी तो हम पहले टेम्पोरेरी किए हैं, अब जैसे मान लीजिए T E M P O R A R Y temporary hardness of water को अगर आपको दूर करना है तो दूर कैसे करोगे, तो उसमें जानते हो उसमें हम लोग क्या मिला देते हैं, उसमें क्लार्क एक मेथड होती है, C L A R K Clark method. ये एक साइंटिफिक था तो साइंटिस्ट ने वो खोजा और अपना नाम दे दिया। तो क्लार्क मेथड में क्या किया जाता है, अगर आप calcium, calcium oxide C O H calcium hydroxide को इसको क्या कहते हैं, स्लैक्ट लाइम कहते हैं। अगर ये आप मिला देंगे तो टेम्परेरी हार्डनेस दूर हो जाती है। अब ये भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, permanent P R A M A N E N T permanent hardness आप दूर करना है तो कैसे दूर करोगे, तो आप ये रिएक्शन, आप ये नाम भी दिया जा सकता है P E R M U T I T I S permutitis process दिया दिया जा सकता है, या फिर जियोलाइट, जियोलाइट्स प्रोसेस से आप हटा सकते हैं, या फिर एक नाम और दिया जा सकता है कालगन प्रोसेस, एक साइंटिस्ट थे, इसके थ्रू आप परमानेंट हार्डनेस को दूर कर सकते हो। कालगन प्रोसेस में ये यूज किया जाता है N A P O three का होल होल सिक्स, इसी को ग्राम साल्ट कहते हैं। इसके द्वारा आप क्या कर सकते हो, परमानेंट हार्डनेस को दूर कर सकते हो। या फिर ट्राई, या फिर एक और है ट्राई सोडियम फास्फेट से भी आप परमानेंट हार्डनेस को दूर कर सकते हो। ट्राई ये लिख सकते हो, N A three P O four भी लिख सकते हो, इतना है।
तो ये थोड़ा था, अगर आएगा तो आप लोग सही करिएगा। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो क्या है और कोई वीडियो बनेगी तो फिर डलेगी। ये वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो गई है, बट आप लोग प्लीज़ स्टूडेंट एक बार ये वीडियो ज़रूर देख के जाएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thank you, धन्यवाद।